नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप जो मेरे हाथ में देख रहे हो ये है एक डेढ़ सौ वोल्ट का इन्वर्टर बोर्ड। फ्रेंड्स, इसको बोला तो इन्वर्टर बोर्ड जाता है, लेकिन होता ये एक्चुअल में एक कन्वर्टर बोर्ड है। कन्वर्टर बोर्ड इसीलिए हम इसको मानेंगे क्योंकि इसकी जो आउटपुट होगी वो प्योर एसी नहीं होगी, बल्कि रेक्टिफायर होके ही निकलेगी। आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे एफ आर दो सौ सात डायोड लगे हुए हैं जो चार, ये एक ब्रिज रेक्टिफायर बना रहे हैं और उस ब्रिज रेक्टिफायर से हमें आउटपुट मिलेगी। बाकी तो फ्रेंड्स ये जो है छोटे मोटे काम के लिए, जैसे आपको मोबाइल चार्ज करना है या चार्ज से आपको एलईडी बल्ब जलाने हैं तो आप जला सकते हो, उसके लिए ये बेस्ट बोर्ड है। लेकिन आप इससे फ़ैन नहीं चला सकते। फ़ैन चलाने का न चलाने का जो रीज़न है वो यही है कि इसकी जो आउटपुट होती है उसमें हर्ट्ज नहीं होती, एक तरीके से मानो वो डीसी हो गई, क्योंकि यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है। क्योंकि जो ये Transformer है ये आउटपुट देगा, वो देगा हाई फ्रिक्वेंसी में आउटपुट। तो यहाँ पे मैंने बता दिया इस बोर्ड के बारे में आपको। फ्रेंड्स, आप इस बोर्ड में जितना चाहो इतना एम्पेयर दे दो, यानी आप इसको 90 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वोल्टेज जो होना चाहिए, ठीक है, आपको ध्यान रखना है सिर्फ वोल्टेज का, वो 12 वोल्ट के ही आसपास होना चाहिए। 13 हो जाए तो भी चल जाएगा, लेकिन उससे ज़्यादा मत जाने दो, या आप इसको 20 दे दो या 24 दे दो तो ये ख़राब हो जाएगा। ये सिर्फ जो 12 वोल्ट पे बहुत अच्छा वर्क करेगा। एम्पेयर की आप बात करें तो आप इसको 8 एम्पेयर से लेके किसी भी 10 एम्पेयर, 20 एम्पेयर, 50 एम्पेयर, 100 एम्पेयर की बैटरी पे चला सकते हो, बहुत अच्छा ये वर्क करेगा। फ्रेंड्स, इनपुट में यहाँ पे आप देखो तो डायरेक्टली इसमें वायर कनेक्टेड है, इसमें कोई स्विच वगैरह नहीं है। हालांकि यहाँ पे एक प्रोटेक्शन के लिए ज़रूर एक डायोड दिया गया है आई एन चौवन जीरो आठ, और उसके बाद इसमें थोड़े से कंपोनेंट हैं, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि एक कैपेसिटर लगा हुआ है 35 वोल्ट सैंतालीस सौ यू एफ का, जो इसका फिल्टर कैपेसिटर है जो इनपुट में लगा हुआ है। बाकी यहाँ पे एक पल्स जनरेटर आईसी लगी हुई है, इस आईसी का नंबर मैं आपको दिखा रहा हूँ, एस जी पैंतीस पच्चीस है या के ए पैंतीस पच्चीस है, ठीक है। इसमें जो दिया गया के ए पैंतीस पच्चीस दिया गया है, बहुत बोर्ड में जो है एस जी पैंतीस पच्चीस भी आता है। काम दोनों का सेम होता है। पैंतीस पच्चीस का मतलब होता है कि ये जो है दो चैनल में बहुत हाई फ्रिक्वेंसी जनरेट करेगा। तो दोनों चैनल पे यहाँ पे दो मॉसफेट दी गई हैं, यहाँ पे आप देख रहे हो पी पचपन का ये मॉसफेट है और एक इधर भी मॉसफेट दिया गया है। दोनों का जो नंबर है वो पी पचपन है। जिससे इस मॉसफेट को स्विचिंग किया जाता है वो है ये आईसी। ये आईसी इस मॉसफेट को ड्राइव देती है और ये मॉसफेट जो है इस Transformer को रन कराते हैं बहुत हाई फ्रिक्वेंसी में, जिससे हमारी जो आउटपुट में 220 वोल्ट मिल जाते हैं। और यहाँ से हमारी जो आउटपुट है वो हमें मिलती है ब्रिज रेक्टिफायर के थ्रू, जो आप यहाँ पे देख रहे हो ये Transformer के प्रिंट बने हुए हैं। और उसके बाद डायरेक्ट जो है यहाँ पे नहीं कनेक्ट, यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये दोनों पॉइंट तो Transformer के, लेकिन Transformer से हमारी आउटपुट पहले ब्रिज रेक्टिफायर पे जा रही है। ब्रिज रेक्टिफायर से जब हमें यहाँ पे मिल रही है, ये जो पतले वाले वायर देख रहे हो ये तो हो गए हमारे आउटपुट के, और ये जो दो मोटे वाले वायर देख रहे हो ये हो गए हमारे इनपुट के, यानी हमें यहाँ पे 12 वोल्ट की बैटरी कनेक्ट करनी है।
आउटपुट में आप फ्रेंड्स इससे जैसे ट्यूबलाइट जला लो या कोई सोल्डर आयरन है जो 25 वोट का हो, 30 वोट का हो, इस टाइप का सोल्डर आयरन भी चला सकते हो, नो प्रॉब्लम, बहुत अच्छा ये वर्क करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सोल्डर आयरन वगैरह चला रहे हो आप, चाहो तो इससे बल्ब भी जला सकते हो, लेकिन बैटरी की बहुत ज़्यादा खपत होगी। जो इस टाइप का बल्ब होता है आप इसको चला सकते हो, बहुत अच्छा ये काम करेगा। लेकिन फ्रेंड्स जितने भी इंडक्शन लोड होते हैं हमारे, आप उसको नहीं चला सकते। जैसे हमारा फ़ैन हो गया या हमारा मिक्सी हो गया, कुछ ऐसी चीज़ जिनमें मोटर वगैरह लगी होती है एसी की, उन्हें नहीं चला सकता। बाकी ये सारे काम करेगा, बल्ब जलाएगा, शोल्डर आयरन चलेगा, ट्यूबलाइट जलाएगा, मोबाइल चार्ज करेगा, लैपटॉप चार्ज करेगा, जितने भी सारे घर के लोड हैं सारी चीज़ चलाएगा, सिर्फ कुछ इंडक्शन लोड फैन वगैरह ये नहीं चला पाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं इसकी जो आपको टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हो इसमें दो वायर हैं, मैं इसमें होल्डर फिट कर लेता हूँ एक जल्दी से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक होल्डर और वायर ले लिया हूँ, मैं इसमें यहाँ पे जो है कनेक्ट कर दूंगा होल्डर और वायर को। यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा जो होल्डर इसमें फिट हो चुका है, वायर मैंने थोड़े अलग अलग कर लिए। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैं चेक कराऊंगा आपको इस टाइप के बल्ब से कराऊंगा, क्योंकि इसमें चीटिंग करना पॉसिबल नहीं होता है। बहुत बल्ब होते हैं एलईडी टाइप के जिनमें बैटरी इनबिल्ड होती है, लेकिन इसमें कोई बैटरी नहीं लगाई जा सकती, तो ये ट्रांसपेरेंट होता है फुली। तो मैं यहाँ पे बल्ब को भी कनेक्ट कर देता हूँ। और ये जो आप वायर देख रहे हो यहाँ पे, ये हो गए इसके इनपुट के वायर। तो मैंने इसको भी यहाँ पे साफ़ कर लिया। और जो इसको मैं इनपुट दूंगा वो दूंगा मैं इस टाइप की बैटरी से। ये 12 वोल्ट की बैटरी है, मैं इसके वोल्टेज भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 12 भी पूरे नहीं आ रहे हैं, इसमें ओनली 10.75 वोल्ट यहाँ पे शो हो रहे हैं, क्योंकि ये चार्ज नहीं है। तो यहाँ पे कोशिश करते हैं कि ये बैटरी इसको जला दे। तो यहाँ पे मैं वायर इसके कनेक्ट कर लूँगा और बिल्कुल सब कुछ आपके सामने कैमरे में बिल्कुल आप लाइव देख सकते हो कि यहाँ पे कोई चीटिंग नहीं होने वाली। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया। तो फ्रेंड्स ये फुल ब्राइटनेस के साथ ओनली 10 वोल्ट पे भी प्रॉपर वर्क कर रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो लो कर रहा है। ब्राइटनेस थोड़ी सी कम आ रही है, कम इसीलिए आ रही है कि मैंने आपको बैटरी के जो वोल्ट दिखाए थे वो थोड़े से कम थे। तो फ्रेंड्स आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये अगर 100 वोल्ट के बल्ब को जला रहा है इतनी हाई ब्राइट में, लगभग 70% तो ये जल ही रहा है ब्राइटनेस के साथ। तो ये एलईडी बल्ब को फुल ब्राइटनेस के साथ जला देगा और एक और नहीं चार चार एलईडी बल्ब भी आप इससे जला सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पे एलईडी बल्ब भी लगा के दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स एक एलईडी बल्ब ले लिया और ये गामा एलईडी बल्ब है। तो मैं इसको कनेक्ट करता हूँ यहाँ पे।
ये देखिए फुल ब्राइटनेस के साथ एलईडी बल्ब ग्लो कर रहा है, ब्राइटनेस में कोई कमी नहीं है, प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। और अगर इसमें थोड़ी सी बड़ी बैटरी होती तो मज़ा ही आ जाता। तो बिल्कुल आपके सामने लाइव है सब कुछ, आप देख लो। जैसे मैं यहाँ से वायर को डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ तो बल्ब बंद हो जा रहा है क्योंकि इन्वर्टर को सप्लाई नहीं मिल रही, और मैं यहाँ से इसको लगा रहा हूँ तो ऑन हो जा रहा है। फ्रेंड्स काफ़ी कमाल का ये एक छोटा सा बोर्ड है जिसमें आपको अलग से कोई Transformer लगाने की ज़रूरत नहीं है, प्रॉपर तरीके से ये वर्क कर रहा है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आप इसके जो आउटपुट के वायर हैं इन्हें टच ना करें क्योंकि इसमें फुल करंट होने वाला है 220 वोल्ट एसी का, जो आपको बहुत तगड़ा झटका दे देगा। जैसे नॉर्मल घर पे ग्रिड से लाइन आती है इसी टाइप से ये आपको झटका देगा। तो आप जब भी ये चालू हो तो इसको टच ना करें, इसको केयरफुली ही यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी, और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना, और आपको अगर ये बोर्ड पसंद आया है और आप इस बोर्ड को बाई करना चाह रहे हो काफ़ी अच्छे प्राइस में, तो आप साइड में जो मार्ट देख रहे हो सर्व मार्ट डॉट इन, काफ़ी बड़ा ये व्हाट्सअप स्टोर है, वहाँ पे आपको बहुत सारे इन्वर्टर बोर्ड मिल जाएंगे। सिर्फ यही नहीं, आपको इन्वर्टर बनाने का भी सामान मिल जाएगा, छोटे से लेके बड़े बोर्ड भी मिल जाएंगे, अलग अलग टाइप के Transformer मिल जाएंगे, ऑल टाइप के कंपोनेंट जो इस बोर्ड में भी फिट हैं, जैसे 35-25 की आईसी, कैपेसिटर, मॉसफेट, डायोड वगैरह, ये सारा सामान भी सर्व मार्ट पे। एक बहुत बड़ा स्टोर भी है और स्टोर का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस स्टोर से इसको काफ़ी चीप प्राइस में मंगा सकते हो। वो व्हाट्सअप स्टोर है, आपके व्हाट्सअप पे ऑन हो जाएगा। व्हाट्सअप की जो लिंक वगैरह है वो सारी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप वहाँ से जाके खरीद सकते हैं। आई होप आपको फ्रेंड्स ये वीडियो और ये मार्ट पसंद आया होगा। अगर ये मार्ट पसंद आए तो एक बार विश जरूर करना, और वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करना। चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।